अपन इस वीडियो में जानेंगे पांच ऐसी चीज़ों के बारे में जो dengue fever हो जाने पर आपको जरूर खानी चाहिए। जब किसी को डेंगू का फीवर हो जाता है तो उसकी प्लेटलेट तेज़ी से कम होने लगती हैं, जिनको बढ़ाने के लिए लोग कई सारे उपाय अपनाते हैं। dengue fever हो जाने पर कई लोगों के मन में यह सवाल रहता है कि इस कंडीशन में क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो सबसे पहले जान लेते हैं dengue fever होता क्या है। डेंगू एक वायरल बुखार होता है जो मच्छरों के काटने से होता है। डेंगू एक वायरस होता है। जब कोई मच्छर इससे इन्फेक्टेड हो जाता है और वो मच्छर किसी व्यक्ति को काट लेता है तब उसको डेंगू का फीवर आने लगता है। डेंगू में मरीज को तेज बुखार आता है, सिर में दर्द होता है, पूरे शरीर में दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होने लगता है, घुटने में दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा कमजोरी लगने लगती है, स्किन पर रैशेज आ सकते हैं। आप देखेंगे मरीज के स्किन पर लाल लाल चकत्ते जैसे आ सकते हैं, दाने जैसे आ जाते हैं। कभी-कभी जब प्लेटलेट ज़्यादा लो हो जाती हैं, दस हज़ार बीस हज़ार, तो ब्लीडिंग होने का खतरा ज़्यादा रहता है। जैसे कान से ब्लड आ सकता है, नाक से ब्लड आ सकता है। तो ये सारी कंडीशन डेंगू हो जाने पर हो जाए, जब पेशेंट की कंडीशन ज़्यादा खराब हो जाती है तो ये सारी प्रॉब्लम्स होने का खतरा रहता है। डेंगू होने पर व्यक्ति के शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या तेज़ी से घटने लगती है, जो कई बार जानलेवा हो जाता है। इसलिए डेंगू में स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना जरूरी होता है। डॉक्टर भी डेंगू के मरीजों को आराम के साथ-साथ खान-पान पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने की सलाह देते हैं। डेंगू बुखार में ऐसे फूड्स लेने चाहिए जो शरीर में प्लेटलेट काउंट को बढ़ाने में मदद करते हैं। प्लेटलेट तेज़ी से कम होने लगते हैं डेंगू हो जाने पर, तो कई लोग इसको बढ़ाने के लिए कई सारे चीज़ें खाना शुरू कर देते हैं। तो आपको सही जानकारी होना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आप उल्टी सीधे चीज़ें खाएंगे आपको फ़ायदा होने के बजाय आपको नुकसान ही होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे पपीता के बारे में। पपीता एक ऐसा फल है जो आपको डेंगू बुखार हो जाने पर ज़रूर लेना चाहिए। ये किसी मेडिसिन से कम नहीं होता है। पपीते के पत्ते डेंगू के दौरान प्लेटलेट काउंट को बढ़ाने में मदद करते हैं। इसके पत्ते में पैपेन और काइमोपैपेन जैसे एंजाइम होते हैं जो पाचन बढ़ाने में मदद करते हैं। पपीते के पत्ते का रस पीने से शरीर में व्हाइट ब्लड सेल्स जो होती हैं, डब्ल्यू बी सी होती हैं, वो तेज़ी से बनती हैं और प्लेटलेट्स तेज़ी से बढ़ने लगते हैं। इसके अलावा आप कच्चे पपीते की सब्जी बनाकर भी खा सकते हैं। नंबर दो, कीवी फ्रूट। डेंगू में प्लेटलेट काउंट बढ़ाने के लिए कीवी बहुत फायदेमंद होता है। कीवी में विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। कीवी खाने से रेड ब्लड सेल्स का निर्माण तेजी से होता है। डेंगू बुखार से रिकवरी के लिए कीवी को काफ़ी अच्छा माना जाता है। कीवी का सेवन करने से डेंगू के मरीज को एनर्जेटिक रखने में भी मदद मिलेगी। नंबर तीन, अनार। डेंगू होने पर मरीज को अपनी डाइट में अनार जरूर शामिल करने चाहिए। दरअसल अनार में आयरन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, जो इम्यूनिटी और प्लेटलेट बढ़ने के लिए काफ़ी ज़रूरी है। डेंगू के मरीज अनार को सीधे तौर पर खा सकते हैं या इसका जूस भी पी सकते हैं। ये शरीर में खून की कमी होने से बचाता है।
नंबर चार, पालक। डेंगू में प्लेटलेट बढ़ाने के लिए पालक का सेवन करना चाहिए। पालक में विटामिन के भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो प्लेटलेट बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा पालक में फोलेट भी काफ़ी मात्रा में होता है, जो शरीर में रेड ब्लड सेल्स के निर्माण में मदद करता है। डेंगू में आप पालक की सब्जी, सूप या जूस को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। नंबर पाँच है नारियल पानी। अगर किसी को डेंगू हो गया है तो उसको नारियल पानी जरूर पीना चाहिए। इसको पीने से आपको डिहाइड्रेशन नहीं होगा, यानी कि बॉडी में पानी की कमी नहीं होगी और आपका बीपी लो नहीं होगा। नारियल पानी में antioxidant, amino acids, enzymes, vitamin C जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपको डिहाइड्रेट होने से बचाते हैं। डेंगू बुखार के कारण शरीर काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। कमजोरी को दूर करने के लिए आप नारियल पानी का सेवन कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ओरल फ्लूइड्स लेने चाहिए, जैसे कि ओ आर एस का पानी ले सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पी सकते हैं। आपको उबला हुआ पानी पीना चाहिए, साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, कंटामिनेटेड वाटर और कंटामिनेटेड फूड नहीं लेना चाहिए। डेंगू बुखार हो जाने पर आपको ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जो आसानी से पचा सकते हैं। अगर आप ऐसा खाना खाएंगे जिसे पचाने में आपको मेहनत करनी पड़ती है तो आपको डाइजेशन बिगड़ सकता है, उल्टियाँ हो सकती हैं, पेट में दर्द हो सकता है या दस्त भी लग सकते हैं। तो अब जान लेते हैं डेंगू बुखार हो जाने पर आपको क्या नहीं खाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को डेंगू हो जाता है तब उसको ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी चाहिए जो पचाने में मुश्किल होती है। बाहर की चीज़ें खाना बिल्कुल बंद कर दें, जैसे कि तला भुना मिर्च मसाले वाली चीज़ें। कई लोगों के मन में यह सवाल रहता है डेंगू हो जाने पर मीट खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, स्टार्टिंग में एक से डेढ़ हफ्ते तक आपको नॉनवेज अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि अंडे, मीट, चिकन, एग्स, इनको अवॉइड करना चाहिए, स्टार्टिंग में नहीं लेना चाहिए। और जंक फूड वगैरह अगर आप लेते हैं उनको बंद कर दें। इसके साथ ही कैफीन वाली चीज़ों को भी अवॉइड करें, जैसे कि चाय, कॉफ़ी, सोडा, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो होती हैं उनको अवॉइड करना चाहिए। इन सब चीज़ों को अगर आप लेते हैं इससे डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है, जो डेंगू बुखार में नुकसानदायक होती है। आप मूंग की दाल की खिचड़ी ले सकते हैं, साथ में दही ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा कि dengue fever अगर किसी को हो जाता है तो उसको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। आपको मैंने पांच ऐसी चीज़ें बताई अपने इस वीडियो में जो आपको dengue fever हो जाने पर ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आप dengue fever के बारे में आप और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, इसके ट्रीटमेंट के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस Video ko like करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।